हालो इप्रोन आउट दियर विल्काइट वीडियो चैनल मशीन अदमी अगर आप मार्केट में एक भाइक ढून रहा हो मालो वां सिक्षी सिसी का कोई बाइक तो पहले आपको क्या-क्या चीस चाहिए कुछ इंफर्मेशन चाहिए जैसे कि उसका प्राइस का है फिशर्स का है स्पेसिफिकेशन क्या है तो आज इस कॉंटेंट के द्वारा मैं यह सारे के सारे चू इंफर्मेशन अब लोग को प्रोवाइट करूंगा और जिस पाइक के उपर में प्रोवाइट करने वाला हूं वो है हीरो मोटो कॉप्स के तरफ से न्यू एक्स्ट्रीम 2.0 में आके इस बाइक में धेर सारा चेंजिस आया है उसके बारे में हर इंफर्मेशन आम लोग के साथ सब में शेयर करने बाला हूं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आई रीली वांट तो थैंक है रूद्ट्रो हीरो मोटो कॉप्स नों लोग के शोरूम में आके उन अगर आप हीरो के पोड़ाट को खरीदने वाले हो तो डिस्क्रिप्सिन बॉक्स पे रूद्रो हीरो मोटो कॉप्स का जो कॉंटेक्ट रील से एक बड़ देख लेना के दिटेल को समझेंगे और आप लकी शेयर् भी करेंगे तो यह चो भाइक है अभी बर्दमान में इसका एक्शॉण प्राइस है यह एक्स्ट्रीम स्टेल्थ 2.0 है, इसमें डूएल डिक्स उपलब दे, बेस वालब एरियन में रेयर में आपको ड्राम ब्रेक भी देखने को मिलेगा, तो बिसिकली यह जो बाइक है, यह ट्यूबलर डायमंट फ्रेम के उपर बेस करके हिरो वालने बनाया है, इसका जो वि 167 mm, जो फूएल टैंक है, उसे कापसिटी है 12 liter, और इसका जो वेट है, मतलब कर्व वेट जो है, वो है 143 kg, तो यह था कुछ बेसिक सा इन्फोर्मेशन, तो इस बाइक का एक ब्यूटिफूल डिजाइन लेंग्वेज है, उसको समझते है, फ्रॉंट से, तो फ्रॉंट से अगर इस बाइक को देखोगे, तो इसका जो हेडलाइट का जो सेफ है, कुछ यूनिक सा आपको लगेगा, बिसे के लिए बहुत ही एक पावर्फूल हेडलाइट है, यह जो हेडलाइट आप देख रहे हो, यह हाई ओक्टेन ड्रॉइड हेडलाम्प है, विथ पोजिसेनि इंडिकेटर देखने को मिले गा, हिरो बाइक इसको वुइंकर बोल रहा है, तो यह जो पूरा को पूरा सेटाप है, यह पुरा है यह फूरा हीडलाइट यूनिट तरा इंडिकेटर यह सब का सब एलीड है, उपर में आपको लोगो भी देखने को मिलेगा, चेंज सके ऐसे, और एक जो major visual change आपको देखने को मिलेगा, वो है, इसमें अभी knuckle guard आता है, hero का batching भी यहां पर मस तरीके से लिखा है, मतलब नया visual graphics है, नया knuckle guard है, और उसके साथ आपको यह जो suspension है, इसमें भी rate color का इंसाथ देखने को मिलेगा, तो यह ता visual changes के बारे में कुछ information, तो अगर front suspension के बारे में बात करें, तो यह जो suspension है, 37 mm diameter वाला एक telescopic fork है, with anti-friction boost, यहां पर अगर front mark guard को अगर देखोगे, तो यहां पर hero वालों ने matte black का इस्तिमाल किया है, और अगर इस portion का अगर देखोगे, तो यहां पर कुछ carbon fiber जासा finish है, उससाथ यह red color में है, reflector है, ABS, यह single channel ABS है, उस ABS का stickering यहां आपको देखने को मिलेगा, front में आपको एक petrol disc का देखने को मिलेगा, जो है 276 mm का, उससाथ एक beautiful सा alloy design के साथ, यहां पर rate sticker के साथ, एक 17 इच का tubeless tire आपको देखने को मिलेगा, basically यह font tire है, यह 100 by 80 section का, तो, यहां पर आगर आओ गया आप, hero का batching है, extreme stealth का, यहां पर 3D emblem आपको देखने को मिलेगा, matte black है, gossip black है, और यह एक बड़ा सा seat है, मतलब rider के लिए enough room आपको देखने को मिलेगा, pillion के लिए जागा भी कम नहीं है, और सिट का पैडिंग है, वो एक दम सही है, मतलब ना hard ना soft, उसे साथ आपको एक extended grab rail देखने को मिलेगा, जिसका डेजाइन बहुत मस्त आपको लगने बाला है, यहां पी 160R का batching आपको देखने को मिलेगा, red color का foot pick का stand आपको देखने को मिलेगा, तो red black का combination में यह bike लगता तो है, बहुत muscular, उसे साथ आपको एक बीटुपल सा exhaust system आपको यहां पर देखने को मिलेगा, अगर रियर में आओगे आप, तो एक LED till lamp आपको देखने को मिलेगा, कुछ स्मोकी स्मोकी लुक के साथ, उसके बाद आपको यहां पर LED वुइंकर देखने को मिलेगा, तो रियर वाला जो सस्पेंशन है, उसके बरे में अगर बात करें, तो basically रियर वाला जो सस्पेंशन है, वो seven step rider adjustable एक monoshock suspension है, रियर का जो टायर है, यह 130 by 70 section का 17 inch का एक टायर है, यह देखने में बहुत चौड़ा लगता है, रियर का जो ब्रेक है, यह डूएल डिस्क वेडियंट है, रियर में आपको एक 200 mm का पेटल डिस्क देखने को मिलेगा, तो फिलियर के लिए जो food rest है, यहापको टीद चैसा material भी देखने को मिलेगा, तो यहापको कीग भी देखने को मिलेगा, जो मेरे ख्याल से बहुत अच्छा चीज है, तो इसके बात कलते हैं, दूसरा चेंज के उपर, जो मेरे ख्याल से सबसे बड़ा चेंज होने वाला है, वो है, यह यह जो स्टिकर है, इस सब को पता चलने वाला है, कि यह बाइक जो है, यह अभी E20 oil compatible एक इंजिन के साथ आता है, उससे साथ इसमें hero connect technology है, उसके लिए भी आलग changes के बारे में बात है, और कुछ ke विजूल चेस आप को देखने को मिलए गा, जो हे इसके switch gear के उपर, उसके switch gear है, पहलaff एम्प्रोव हो चुका है, तो इस switch gear है बारे बात कर ले ते है, जासका को यहाँ पर hazard switch देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको ignition का switch देखने को मिलेगा अब जब flight simulator वाला game खेलते हो उसमें आपको इस टाइब का कुछ चीज देखने को मिलेगा जो मेरा क्याल से मज़ा आने वाले आपको तो यह जो basically जो फीचर से आपको यहां पे upper beam, lower beam के लिए यह pass switch है यहां पे turning indicator है यह horn switch है यह जो नया वाल जो switch है इसको grip करने में इस्तेमाल करने में आपको मजा आने वाला है और यहां पे आपको एक USB charging port देखने को मिलेगा इसका जो location है यह बहुत सही है फाउल नहीं होने वाला है यह तो अभी इस इसका जो console है उसको एपद देख ले थे तो एक बहुत ही प्यारा सा inverted LCD console आपको यहां पर देखने को मिलेगा और इस console का जो सबसे बड़ा खासी है थे वह है इसका जो brightness से इसको आप खुद की हिसाब से अड़्जस कर सेकते हो देज फाइज स्टेज एजस्टिबिटी इन the brightness section बैसे तो इस console में एक नया चीज एड़ हुआ है वह है इस console में अभी आपको एक गियार पोजिशनिंग इंडिकेटर देखने को मिलेगा जो एक बहुत ही अच्छा बात है उसके साथ आपको यहां पे rpm, speedo, odo, fuel gauge, time यह सारे के सारे चीज आप यहां पे रिड़ाट कर इसको दबाऊगे तो आप ट्रीप A, ट्रीप B, odo यह सारे के सारे चीज आप देख सकते हो तो अभी इसका जू साउंड है उसके वाद सुन लेते हैं तो बात तो बहुत हो गया, तो अभी जो मेन जो चीज है, मतलब इस बाइक का इंजिन, इस इंजिन के बारे में जो इंफॉर्मेशन आप लोक्षा शेयर करते हैं तो बिसेकली यह जो इंजिन है, यह एयर कूल्ड, फोर स्ट्रोक, टूवर्फ, सिंगल सिंडर, ओ, एक एंजिन है, 163 CC का, जहां से आपको 8500 RPM में 11.2 KW, लगबग 15.2 PS का पावर देखने को मिलेगा, और 6500 RPM में 14 Nm तॉर्क देखने को मिलेगा, उसे साथ आपको नीचे प से इसको बहुत ज़्यादे इन्हेंस कर देता है, तो कूल मिला कर देखा जाए, तो 23 में आके, यह नाया जो एक्स्ट्रीम स्टेल्थ एडिशन का 2.0 वाला वेरियंट है, इसमें बहुत सरे चिंजिस आपको देखने को मिल रहा है, विजूल है, कुछ सेप्टी के तरफ से है, कुछ इंटर्नाल है, कुछ इंजिन के तरफ से, तो उसके साथ आपको यहां पे हीरो कानेट का फेसलिटी भी मिल रहा है, जिस फेसलिटी के द्वारा आप बहुत कुछ कर सकते हो, जैसे के टो ऐवे, टूपल ऐलाट हो गया, जियो फेंसिंग ऐलाट हो गया, वेहिकल स नाया विजुवल चेंज, नाया कुछ इंजिन वाला चेंज, बनाया कुछ सेप्टी फीचर के ही सब सागा देखोगे, तो यह बाकी कंप्रिटर को एक बहुत ही तगड़ा कंप्रिशन देने वाला है, तो वही तर रुद्रो हीरो मोटो कॉप्स के शोर में आके, यह बहु के मन के अंदर जो डावटे कुछ हद तक उसको क्लियर कर चुका है, तो अगर आव लोग को यह कॉंटेंट पसंद आ रहा है, तो प्लीस में चनल को सब्सक्राइब कर देना, पेल आइकन प्रेस कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, और कॉमन्ट सेक्शन में आप लो